क्या हुआ जब इजराइल में मस्जिद फाड़कर बाहर आया हिंदू मंदिर और इजराइल और हमास के इस युद्ध के बीच सनातन धर्म का इतना बड़ा चमत्कार देखकर सभी के रोंगटे खड़े हो गए। इजराइल में भारतीय मूल के अठारह हजार लोग रहते हैं, लेकिन इन्हीं में से एक युवती थी जिसका नाम था वैष्णवी दत्त, जो काफ़ी समय से इजराइल में अपनी पढ़ाई पूरी कर रही थी, लेकिन उसे इस बात का अंदाज़ा नहीं था सात अक्टूबर को कुछ ऐसा होने वाला था जिसने पूरे इजराइल को हिला कर रख दिया। सात अक्टूबर 2023 को हमास के लड़ाकों ने इजराइल में अचानक घुसपैठ कर दी और जमकर बवाल मचाया। उन्होंने वहां के सभी आम नागरिकों व सभी सैनिकों को मार गिराया और कत्लेआम शुरू कर दिया। गौरतलब बात ये थी कि वैष्णवी भी उसी इलाके में रहती थी और वो महादेव की अनन्य भक्त थी। एक मुस्लिम मुल्क में रहने के बावजूद भी वो अपने धर्म के साथ जुड़ी हुई थी। जब वैष्णवी को पता चला कि इजराइल के घर घर में जाकर लोगों को मारा जा रहा है, तो जैसे तैसे उस इलाके से जान बचाकर वो दूसरे इलाके में पहुंच गई, लेकिन वहां पर भी उसकी जान सलामत नहीं थी। वैष्णवी को अब किसी भी तरह से भारत जाना था, क्योंकि वो समझ चुकी थी कि अब इजराइल में जीना बड़ा मुश्किल है। जैसे तैसे जिस इलाके में वो छुपी हुई थी, अचानक से हमास के लोगों ने उस इलाके पर भी आक्रमण कर दिया। वैष्णवी को अपनी जान बचाने के लिए सामने एक मस्जिद दिखाई दी और बिना सोचे समझे वो उस मस्जिद के अंदर घुस गई। वो मस्जिद के अंदर भी महादेव का ही स्मरण कर रही थी, क्योंकि उसे पूरा विश्वास था किसी न किसी रूप में महादेव उसकी जान जरूर बचाएंगे। देखते ही देखते हमास के लड़ाकू लोग मस्जिद के अंदर भी प्रवेश कर गए और एक एक करके सभी लोगों को मारने लगे। वैष्णवी उस मस्जिद के पिछले भाग में चली गई, जहां पर एक बंद कमरा था। जैसे तैसे उसने उस कमरे को खोला और उस कमरे के अंदर जाकर छिप गई, लेकिन अंदर का नज़ारा चौंकाने वाला था। वो दृश्य देखकर वैष्णवी के भी होश उड़ गए, क्योंकि उस कमरे में महादेव की एक बहुत ही विशालकाय शिवलिंग मौजूद थी। उसे समझ नहीं आ रहा था, एक मुस्लिम मुल्क इजराइल में एक मस्जिद के बंद कमरे में इतनी बड़ी शिवलिंग आखिर कहाँ से आई। लेकिन उसे महादेव का संकेत समझ में आ चुका था कि ये साक्षात उन्हीं का संकेत है कि वो मुझे कुछ भी नहीं होने देंगे।
जब हमास के लोग उस कमरे तक पहुँचे तो वहाँ पर जब उन्होंने शिवलिंग देखा तो उनके भी होश उड़ गए। उन्हें हिंदू धर्म के मंदिरों में जाने की अनुमति नहीं होती, इसलिए उन लोगों ने उस कमरे के अंदर प्रवेश नहीं किया और उस मस्जिद से बाहर आ गए। वैष्णवी अभी तक उसी कमरे में मौजूद थी और उसी शिवलिंग की वजह से आज उसकी जान बच चुकी थी। दोस्तों, कहते हैं सिर्फ भारत में नहीं, इस दुनिया के कोने-कोने में भी अगर खुदाई की जाए तो कुछ मिले या ना मिले, लेकिन भगवान शिव की शिवलिंग जरूर मिलती है। और ऐसा ही एक उदाहरण हमें इजराइल की उस मस्जिद में देखने को मिला, जहां महादेव ने अपनी एक प्रिय भक्त वैष्णवी दत्त की जान बचाई। जिसके बाद इजराइल ने भी अपनी ओर से मुंह तोड़ जवाब दिया और इजराइल और हमास का युद्ध बहुत ही ज़्यादा गंभीर हो गया। इधर भारत ने इजराइल में बम धमाकों के बीच फंसे हुए भारतीयों के लिए ऑपरेशन अजय चलाया और इसी अभियान के तहत वैष्णवी के साथ-साथ 211 और अन्य लोगों को भारत एकदम सही सलामत लाया गया। इजराइल से भारत सुरक्षित लौटी वैष्णवी दत्त ने बताया कि भारत सरकार ने बोलने के बजाय एक्शन लेकर दिखाया। बेहद कम समय में हम सभी लोगों को इजराइल से वतन वापसी कराई। एक हफ्ते के अंदर हम सही सलामत अपने वतन लौट आए और यहाँ आकर हमें बहुत सुकून मिल रहा है। इस पूरी घटना को लेकर, इस युद्ध को लेकर आप क्या विचार रखते हैं, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आई है तो लाइक करने में कैसी शर्म। कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। अभी के लिए दोस्तों आप सभी को हर हर महादेव।